अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक सोया की रेसिपी। एकदम आसान तरीके से बनाना बताऊँगी। आप उसको एक बार ज़रूर से बनाना। चलिए फिर शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए हमें, ये मैंने 500 ग्राम पालक और सोया लिया हुआ है। इसको धुलकर अच्छे से साफ़ कर लिया। पालक ज़्यादा, सोया कम है और सोया का थोड़ा सा मैंने अलग से निकाल लिया है। ये देखिए, अलग से निकाल लिया। बाकी सोया पालक को एक साथ मैंने मिक्स कर लिया और ये बचा हुआ सोया मैं पकने के बाद डालूँगी। दो मीडियम साइज़ के आलू इस तरह लंबे कटे हुए। टमाटर एक छोटा सा बारीक कटा हुआ, चार से पाँच हरी मिर्ची इस तरह बारीक कटी हुई, लहसुन इस तरह बारीक कटा हुआ, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक। चलिए फिर शुरू करते हैं। एक पैन में तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए एकदम अच्छे से, उसके अंदर बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन को एकदम अच्छा गुलाबी होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। आलू डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर आधे मिनट के लिए पकने रखेंगे। ढक्कन खोलेंगे। अब इसके अंदर नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, मिक्स करेंगे अच्छे से। अब इसके अंदर हम पालक सोया जो बारीक कटा हुआ है इसमें डालेंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से। अब इसे ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। तीन से चार मिनट के बाद ढक्कन खोला मैंने। ये सब्ज़ी बहुत जल्दी पक जाती है। फिर एक से दो मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। ये देखिए, दो मिनट के बाद ढक्कन खोला मैंने, ये सब्ज़ी हो गई है एकदम रेडी। देखिए, आलू भी एकदम अच्छा गल चुका है। अब इसके अंदर सोया डालेंगे। फ्लेम को मैंने एकदम लो रखा हुआ है। टमाटर डालेंगे, एकदम हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये सब्ज़ी हमारी हो गई है तैयार। अब इसको हम सर्व करेंगे। ये सब्ज़ी रोटी पराठे के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर ये आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for.